Dear students, एक ट्रिक शेयर करना चाहती हूँ आप सभी से जो कि notice writing से रिलेटेड है। आप सभी को पता है कि notice writing 4 मार्क्स का आने वाला है CBSE एग्जामिनेशन में, तो आपको उस ट्रिक से 4 आउट ऑफ 4 मिल जाएंगे। उसके लिए क्या करना है, कुछ बातें आपको याद रखनी है जो कि मैंने ये एग्जाम्पल के साथ रेडी किया है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं ताकि ये 4 मार्क्स हमारे पास हो। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको notice लिखना है ये बॉक्स के अंदर। अगर ये बॉक्स नहीं होगा तो आपका format से मार्क्स कटेगा, इसलिए बॉक्स पहले ड्रॉ कीजिए और ये जो लास्ट वाला लाइन है उसको छोड़ दीजिए, उसको क्लोज मत कीजिए क्योंकि आपको पता नहीं है कि कितना एरिया आपको लगने वाला है। लेकिन ये भी ध्यान में रखिए कि आपको सिर्फ 50 वर्ड्स के अंदर notice writing कंप्लीट करना है, ठीक है। नेक्स्ट, इंस्टीट्यूशंस नेम, बॉक्स के अंदर में इंस्टीट्यूशंस नेम लिखना है जो कि कैपिटल लेटर्स में लिखना है, और ये इंस्टीट्यूशन का नेम आपको मिल जाएगा क्वेश्चन में। अगर क्वेश्चन में नहीं है तो आपको स्ट्रेट अवे ए बी सी लिख के किसी भी जगह का नाम लिख दीजिए। आप सोचते मत रहिए अपने स्कूल का नाम जो कि बहुत लेंदी है या फिर कुछ और, क्योंकि आप ए बी सी लिखेंगे तब भी आपको मार्क्स format में उतना ही मिलना है। और अगर आप कोई फैंसीफुल नाम लिखते हैं, कोई हाई फाई नाम लिखते हैं, तब भी वही मार्क्स मिलेगा। इसलिए आपको ए बी सी करना है ताकि आपको टाइम मिल जाए बाकी सब रीडिंग सेक्शन के लिए। आपको सेव करना है अपना प्रेशियस टाइम। नेक्स्ट, ये डेट, डेट आपको लिखना है इस format में। अगर आप लिखेंगे 3012023 तो ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा, क्योंकि अभी कंप्यूटर का ज़माना है और कंप्यूटर में कभी मंथ आगे होता है, कभी एक्चुअल डेट। इसकी वजह से ये format को notice writing में अवॉइड करते हैं। आपको लिखना है थर्ड जनवरी। और अगली बात बता दूं, जनवरी में आप जे ए एन नहीं लिख सकते, जनवरी को फुल लिखना है, जनवरी को भी फुल लिखना है। और कोई भी डे हो, जैसे कि यहाँ पे ट्यूसडे है, उसको भी फुल लिखना है। आप टी यू ई एस लिख के फुल स्टॉप नहीं लगा सकते, फुल लिखना है, नहीं तो मार्क्स कटेंगे। तो इंस्टीट्यूशंस नेम हो गया, डेट हो गया, उसके बाद आपको बोल्ड लेटर्स में notice लिखना है, कैपिटल लेटर्स में notice लिखना है। नेक्स्ट, किस लिए आप notice लिख रहे हैं उसका हाईलाइट्स हेडिंग में देंगे, इसको कहते हैं हेडिंग। हेडिंग के लिए जो फर्स्ट लेटर है ईच वर्ड का वो कैपिटल होना चाहिए, जैसे कि ई कैपिटल है यहाँ पे और डी कैपिटल है यहाँ पे, तो ये दोनों को कैपिटल रखना है, बाकी रनिंग लेटर में होगा। अब चलते हैं कंटेंट सेक्शन में। कंटेंट सेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसके लिए मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में ले जाती हूँ, फिर हम लोग बैक यहाँ पे आएंगे।
कंटेंट सेक्शन में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे देखिए, आप हुम इसको फोकस कीजिए, किसके लिए आपने notice, किसके लिए आप notice लिख रहे हैं। नेक्स्ट ओकेजन क्या है, उसके बाद कब होने वाला है ये इवेंट या ओकेजन, डे लिखना है आपको, डेट लिखना है, टाइम देना है और वेन्यू, ये कहाँ पे होने वाला है फंक्शन, या फिर जो भी चीज़ें बताई जा रही है वो किस जगह पे होने वाली है। से फॉर एग्जांपल जो जनरल इवेंट्स होते हैं, टीचर्स डे, वर्कशॉप, उसके बाद कोई सेमिनार, तो ये वेन्यू एग्जैक्ट बताया जाता है। लेकिन कहीं पे किसी को पैसा देना है, कहीं पे कोई चीज़ सबमिट करना है, तो उसके लिए भी आपको स्पेसिफिक वेन्यू लिखना है। मैंने ये एग्जाम्पल रेडी किया है, उसमें हम लोग ये डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट, ये notice रीड करने के बाद रीडर्स लोग क्या करेंगे उसका डिटेल्स देना है। जैसे कि अगर आपने स्कूल मैगजीन के लिए कोई स्टफ्स मांगा है, कोई कंटेंट मांगा है, तो वो बच्चे लोग ला के किसको देंगे, ठीक है, इसका डिटेल्स लिखना है। रीडर्स क्या करेंगे, या उन लोग पास ऑन करेंगे message. Suppose blood donation camp है तो उन लोग क्या करेंगे, अगर इंटरेस्टेड हैं तो वो पार्टिसिपेट करेंगे, इंटरेस्टेड नहीं है तो नहीं आएंगे, तो उसके लिए ज़्यादा कुछ करना नहीं है। लेकिन अगर ये स्टूडेंट्स के लिए है और उसमें एनओसी मांगा जाए, पैसा मांगा जाए या फिर कोई डॉक्यूमेंट्स मांगा जाए, तो ये लिखना है कि उन लोगों को क्या करना है, ठीक है। नेक्स्ट, वो भी जो भी चीज़ें हैं वो किसको सबमिट करेंगे, या फिर जो चीज़ें इवेंट्स बताई जा रही है उसके लिए अगर कोई क्वेरी हो तो किससे कांटेक्ट किया जा सकता है, वो कांटेक्ट डिटेल्स लिखना है कि name of the teacher, name of the staff, उसके बाद फ़ोन नंबर अगर ज़रूरी है तो फ़ोन नंबर भी दे सकते हैं। लास्ट में हम लिखेंगे designation of the issuing authority, ये किसके थ्रू notice दिया जा रहा है, ये प्रिंसिपल के थ्रू है, टीचर्स के थ्रू है, या फिर जो स्कूल्स में डिफरेंट क्लब्स बने रहते हैं उसके थ्रू है। तो ये सभी चीज़ इंक्लूडेड होना चाहिए notice में। चलिए एग्जाम्पल में चलते हैं। अब पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं और जो जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिया गया है उसको अंडरलाइन करते हैं। As secretary of the eco club of Army Public School Ahmedabad, draft a notice in not more than 50 words informing the club members about the upcoming excursion. Invent the relevant details. Invent the relevant details. यहाँ पे देखिए बहुत सारे इंफॉर्मेशन दिया गया है। किसने इशू किया, सेक्रेटरी ने, राइट, कहाँ का, आर्मी पब्लिक स्कूल अहमदाबाद का। किस क्लब से रिलेटेड है, इको क्लब, जैसे डिबेट क्लब, क्विज क्लब, ऐसे क्विज क्लब ऐसे होते हैं स्कूल्स में, तो इको क्लब से ये notice जारी किया गया है। आर्मी पब्लिक स्कूल अहमदाबाद में है ये क्लब। नेक्स्ट, ये notice है क्लब मेंबर्स के लिए जो कि इको क्लब से रिलेटेड है और इनको बताना है एक्सकर्शन के बारे में, कब जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं और इसके पहले, ये एक्सकर्शन जाने से पहले क्या-क्या ज़रूरी चीज़ें करना है इन लोग। यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है जो कि फॉर्मेट में होना चाहिए उसको आप खुद से भी इन्वेंट कर सकते हैं, यानी कि आप अपने मन से कोई भी नाम लिख सकते हैं। से for example army public school अगर यहाँ पे नहीं दिया होता तो आप लिख सकते थे एक्स वाई जेड या फिर कोई और स्कूल का नाम, ठीक है। लेकिन मैंने जैसे कहा है ए बी सी लिखिए, एक्स वाई जेड लिखिए, आपका टाइम सेव होगा, क्योंकि आपको रीडिंग सेक्शन भी करना है, लिटरेचर भी है, राइटिंग के और भी सेक्शन है, तो notice writing ईजी है बोल के अगर आप उसमें टाइम डिवोट करेंगे तो आप कंप्लीट नहीं कर पाएंगे पेपर, इसलिए जल्दी जल्दी लिखना है। तो चलिए नेक्स्ट डिटेल्स में चलते हैं। It is for the information to all the members of eco club. किसके लिए ये notice है? Members of eco club. अब that the date of excursion, occasion क्या है? एक्सकर्शन। ये होने वाला है कब? Twelfth January 2023। Place mention नहीं किया है तो प्लेस के लिए ये अंडरसाइन को फ़ोन कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जब एक्सकर्शन के लिए वेन्यू एग्जैक्ट नहीं बता सकते तो उसको इग्नोर कर दीजिए। आपको यहाँ पे ये लिख देंगे तो आप वो जो प्लेस मेंशन नहीं किया है उससे बच जाएंगे। ट्वेल्थ जनवरी को होने वाला है ये excursion. All the students must get, अब स्टूडेंट्स को क्या करना है, उनको एनओसी लेके आना है from parents along with an amount of 500 by tenth January 2023 Tuesday 10 AM। यहाँ पे देखिए ये किसके लिए है? स्टूडेंट्स के लिए है। और उनको क्या करना है, एक्सकर्शन ओकेजन के लिए एनओसी लाना है अपने पेरेंट्स से, एनओसी के साथ 500 रुपीज़ भी लाना है। इस डेट के अंदर वो सबमिट हो जाना चाहिए, जो कि ट्यूसडे है, टेंथ जनवरी ट्यूसडे है, 10 बजे तक एमपी हॉल, मल्टीपर्पज़ हॉल में पहुंच जाना चाहिए। और ये सभी कलेक्शन के इंचार्ज हैं मिस्टर रतन गुप्ता, और उनसे मिलके ये अमाउंट और एनओसी सबमिट कर सकते हैं स्टूडेंट्स। अब ये लाइन आपको जोड़ना ही जोड़ना है, क्योंकि हो सकता है कि आपने कोई इन्फॉर्मेशन मिस कर दिया जो कि यहाँ पे नहीं है, और होने के बावजूद भी अगर आपने मिस कर दिया तो ये लाइन कवर कर लेगा। मैंने डेलिबरेटली जानबूझ के प्लेस नहीं मेंशन किया एक्सकर्शन का, क्योंकि ये जो लाइन है इसमें इंक्लूड करने के बाद, इसको इंक्लूड करने के बाद में हम लोग सेफ साइड में चले जाते हैं। See for further information do contact the undersigned. आगे की और जानकारी के लिए अंडरसाइंड को कॉन्टैक्ट करें, मतलब कि जैसे कि प्लेस नहीं दिया या फिर और भी कोई जानकारी है, कितने दिनों के लिए जा रहे हैं, ये एक दिन के लिए है या फिर 10 दिन के लिए है, ये, ये सभी के लिए सेक्रेटरी को कॉल कर सकते हैं और इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं। तो अगर आप इतना करेंगे तो आपका notice कंप्लीट हो जाएगा और 4 आउट ऑफ 4 आपको ज़रूर मिल जाएगा। अब देखिए ये फ्रेम मैंने बना के रखा है, तो यहाँ पे आप जो भी क्वेश्चन से रिलेटेड है वो स्कूल का नाम लिख सकते हैं। डेट में कोई इश्यू नहीं है, डेट इधर क्वेश्चन से रिलेटेड लिखिए या फिर अपना बना के भी लिख सकते हैं। ये देखिए, ये जो format है इसी में आप कुछ चेंजेस कर देंगे तो ये हर इवेंट के लिए, हर वर्कशॉप के लिए या फिर कोई भी ओकेजन के लिए ये रेलिवेंट हो जाएगा। जैसे eco, the members of the eco club, अब इसको हटा के आप लिख दीजिए members of the debate club, members of the और students of the class six, students of class twelfth. यहाँ पे जो भी है इस सेक्शन को रिमूव कर देंगे आप तो आपका notice हर चीज़ के लिए रेडी हो जाएगा। नेक्स्ट डेट बता दीजिए इवेंट का कि कब होने वाला है। इवेंट क्या है इसको हटा के लिख दीजिए, जो इवेंट है कब होने वाला है वो लिख दीजिए। और स्टूडेंट से क्या चाहते हैं, यहाँ पे एनओसी मैंने बताया, एनओसी को हटा के कोई और भी चीज़ लिख सकते हैं और 500 की जगह उनका डॉक्यूमेंट्स भी मांग सकते हैं। तो format ये भी ये format यही रख के आप थोड़े से चेंजेस करके यहाँ पे full marks ला सकते हैं। तो बस इतना आपको याद करना है। format में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सेवन चीज़ें हैं, सेवन थिंग्स है जिसको याद करना है आपको। I wish आपका full marks आए english में, और कल के लिए रेडी रहिएगा। तब तक के लिए all the best, thank you.